श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 10 मई को अक्षय तृतीया का बहुत ही विशेष दिन है और मेरी तरफ से यानी कि the natural planet family की तरफ से आप सभी को अक्षय तृतीया की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे और आपके पूरे परिवार पे हमेशा बनी रहे, है ना। देखो, अगर आप ये चाहते हो ना कि पूरे साल आपको कभी धन की कमी ना हो, तो आज आपको एक चुटकी हल्दी लेना है, छोटा सा उपाय करना है जिससे आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहेगी, ठीक है ना। जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा। वो दीपक, वो उपाय हमें कहाँ पे करना है, कैसे करना है, इसकी बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक है ना। समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बता दें हमें कौन-कौन सी चीज़ों को लेना है। जैसा कि एक चुटकी हल्दी लिखा था, तो आपको भी इसी तरीके से पिसी हल्दी लेनी है, मात्र एक चुटकी, ठीक है ना। हल्दी ले लिया। हल्दी के साथ में आपके पास में दो ऑप्शन है, ठीक है ना। वो दोनों ऑप्शन में से कोई भी एक चीज़ लेनी है। चाहे तो आप कौड़ी ले सकते हो या फिर स्क्रीन पे आपको गोमती चक्र दिख रहा होगा, गोमती चक्र भी ले सकते हो। दोनों नहीं लेना कि गोमती चक्र भी ले ले <laughs> गोमती चक्र भी ले लो और कौड़ी भी ले लो, नहीं, आपको या तो कौड़ी लेनी है या गोमती चक्र। लोगे कितना, बात ही आती है। ऑड नंबर में हमेशा पूजा पाठ के लिए इस्तेमाल करने वाला चीज़ लेना चाहिए। चाहे तो आप एक ले लो या तीन ले लो या पाँच ले लो या सात ले लो, नौ ले लो, ग्यारह, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बस वो ऑड नंबर में विषम संख्याओं में होना चाहिए, ठीक है ना। ले लिया, चाहे कौड़ी या फिर गोमती चक्र, बार बार बोल रहा हूँ, दोनों में से कोई एक चीज़ लेंगे। लेने के बाद में एक दीपक लेना, मिट्टी का दिया, यहाँ पे आटे का दिया नहीं लेना, मिट्टी का दिया लेंगे। और देने लेने के बाद में आपके घर में कहीं पे भी बाहर जाना नहीं है, आपके घर में जो देवी माँ लक्ष्मी की फोटो मूर्ति प्रतिमा लगी हो, सबसे पहला काम करेंगे उनके सामने एक लाल कपड़े में, चाहे तो आपने कौड़ी ले रखी है या गोमती चक्र ले रखा है, उसे आपको उस लाल कपड़े में रख देना, ठीक है ना। रखने के बाद में उसी गोमती चक्र के ऊपर ओम नमो भगवते वासुदेवाय का स्मरण करते हुए एक चुटकी हल्दी आपको उसी गोमती चक्र या फिर कौड़ी के ऊपर डाल देना, ठीक है ना। डालने के बाद में जो मैंने आपको दीपक दिखाया, घी का दिया लंबी बत्ती का लगेगा, यहाँ पे गोल बत्ती नहीं लगेगी, घी का दिया लंबी बत्ती का देवी माता के सामने लगाओगे, ठीक है ना। जब आप दीपक जला चुको, यानी दीपक जब जलने लगे तो आपके घर में जिस वजह से धन की समस्या बनी हुई है, चाहे कर्जे में डूबे जा रहे हो या फिर कोई इंसान पैसा वापस नहीं कर रहा, या फिर जिस कारण से आपके घर में धन की कमी बनी हुई है, उस कारण का ध्यान करते हुए एक चुटकी हल्दी इसी घी के दिए लंबी बत्ती में एक चुटकी आपको हल्दी डाल देनी, ठीक है ना। वैसे का वैसा सारी चीज़ों को छोड़ करके वहाँ से हट जाओ। हटने के बाद में जब यह दीपक ठंडा हो जाए, बुझ जाए, तो ये जो लाल कपड़े में आपने कौड़ी को या फिर गोमती चक्र को रखा है, उस गोमती चक्र या फिर कौड़ी को उठाएंगे। आपके घर में जो भी जहां पे पैसे रुपए रखते हो, धन संपदा रखते हो अपने घर की, वहां पे लेके जाएंगे, उसको संभाल के रखेंगे। अगर आपका व्यापार है, दुकान है, वो नहीं चल रहा है तो अपने व्यापार वाले स्थान पे या फिर दुकान वाले स्थान पे भी उस कौड़ी या गोमती चक्र को रख देना। अक्षय तृतीया का ये उपाय अगर आपने कर लिया, पूरी साल आपके घर में कभी धन को लेके कोई कमी नहीं हो सकती। हमेशा माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में हमेशा बना रहेगा, ठीक है ना। चलो, तो पहले उपाय की तो हमने बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, है ना। दूसरा उपाय बहुत प्यारा सा है क्योंकि ये आज के टाइम पे हर घर की समस्या बन गई है। देखो, काफ़ी लोग घर के परेशान होते हैं कि किसी इंसान के क्रोध से, किसी इंसान के झगड़े से, किसी इंसान के गलत व्यवहार से, गाली देने से, शराब पीने से, नशा करने से। आपके घर में अगर ऐसी कंडीशन है तो आपको लेना होगा इस तरीके से एक नारियल, ठीक है ना। जूट वाला जो नारियल आता है वो कोशिश करेंगे एकाक्षी नारियल नारियल लेने की जिसमें एक मुख होते हैं। नहीं मिलता है तो आप कोई सा भी नारियल ले लेना, ठीक है ना। लेने के बाद में आपको ज़रूरत होगी एक मौली की कलावा की, ठीक है ना, कलावा ले लेना। साथ ही साथ आपके घर में अगर सिंदूर हो या फिर आपके घर में अगर रोली हो, कुमकुम हो, तो उसी नारियल के ऊपर मौली या फिर कुमकुम से आपको बनानी होगी एक स्वस्तिक का निर्माण करना। इस तरीके से कुछ एक स्वस्तिक का निर्माण करोगे और पूरे घर में घूम घूम करके जितने भी रूम हो, जितने भी कमरे हों, सभी कमरों में घूम लेना। और जो इंसान आपके घर में बहुत दिनों से बीमार पड़ा है या फिर जो इंसान बहुत नशा करता है, गुस्सा करता है, उसके हाथों से एक बार इस नारियल को टच करा देंगे, स्पर्श कराएंगे, ठीक है ना। और इसके ऊपर क्या लपेटते जाओगे घर में घूमोगे जब, जो मैंने आपको मौली बताया, जो हम लोग रक्षा सूत्र बांधते हैं, उसको लपेटते जाएंगे, ठीक है ना। लपेटे हुए इस नारियल को उस इंसान से टच कराने के बाद में घर से बाहर निकलो। निकलने के बाद में चाहे तो पीपल का पेड़ आपके घर के आसपास हो वहाँ पर लेके जाओ, या फिर अगर आंवले का पेड़ हो तब तो बहुत अच्छी बात है। अक्षय तृतीया पर आंवले पेड़ के नीचे हमें हर उपाय करना चाहिए, इससे हमारे घर में सुख शांति समृद्धि आती है। उस नारियल को चुपचाप बिना बोले आपको लेके जाना है, आंवले पेड़ के नीचे चुपचाप रख देना। इससे हमारे घर में जिस इंसान से कष्ट बहुत ज़्यादा है, जो इंसान चिल्लाता बहुत है, बहुत मारपीट करना, नशा करना, उसकी नशे की हैबिट छूट जाएगी। या तो आंवले का पेड़ हो या पीपल का पेड़ हो, दोनों पेड़ के नीचे आप जा सकते हो, ठीक है ना। करिएगा ज़रूर। जितने भी उपाय आपको अक्षय तृतीया के बता रहा हूँ, आप सुबह से लेकर के शाम तक के टाइम पे कभी भी कर सकते हो, ठीक है ना। चलो, दो उपाय की हमने बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। अब ये उपाय के फायदे क्या हैं, बेनिफिट क्या हैं, वो मैं आपको तब बताऊंगा जब आप सभी लोग करेंगे। वीडियो को लाइक और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना।
चलो भाई समझते हैं इस उपाय को। सबसे पहले उपाय को जानने से पहले एक छोटा सा आप लोग को बता दूं कि इसके फ़ायदे क्या होने वाले हैं। अगर आपके घर में किसी भी चीज़ की कमी हमेशा रहती है, अब वो कमी सिर्फ धन की कमी नहीं होती है, आपके घर में खुशियां ही नहीं आती, खुशियों की कमी है, आपके घर में प्रेम की कमी है, आपके घर में लोग लड़ते बहुत हैं, झगड़ते बहुत हैं, आपके घर में क्लेश बहुत होता है, बांट बंटवारा बहुत होता है, इस टाइप की कंडीशन आपके घर में है, तो इस अक्षय तृतीया पे इस वाले उपाय को करेंगे, ठीक है ना। स्क्रीन पे आप सभी लोगों को कुछ दिख रहा होगा बर्तन जैसा। ये कौन सा बर्तन है? कलर चेंज कर लूँ आपको समझ में अच्छे से आएगा। ये कौन सा बर्तन है? ये है मिट्टी का बर्तन, ठीक है ना। कोई ज़रूर नहीं इतना सारा लेना है, आप कोई सा भी एक छोटे से छोटा बर्तन, चाहे मटका ले लो, कलश ले लो, मिट्टी का गिलास ले लो, मिट्टी की कटोरी ले लो, मिट्टी की थाली ले लो, जो भी आपको मार्केट में आसानी सस्ते दाम में आपके परिवार के अकॉर्डिंग मिल जाए, कोई भी एक आइटम ले लो, कोई भी एक सामान, और उसको लेके जाना किसी भी शिवालय में। कहाँ पे? भोले शंकर के मंदिर में, ठीक। वहां पे जो भी पुजारी हों, जो भी पंडित जी हों, अगर आप मिट्टी का बर्तन अक्षय तृतीया के दिन किसी भी पंडित जी, किसी भी पुजारी को दान कर देते हैं तो आपके घर में कभी क्लेश नहीं हो सकता। और आपके घर में अगर जिस भी चीज़ की कमी हमेशा बनी रहती है, वो कमियां आपके घर से हमेशा के लिए दूर जाती हैं और आपको पता भी नहीं चलता कि कमियां पहले हमारे घर में कितनी थी और अब कितनी कम बची हैं। आपको बहुत खुशियां होंगी। अब ज़रूरी नहीं है कि अब आपकी घर की इनकम मान लीजिए बहुत कम है तो आप बहुत बड़ा सा कोई महंगा सा आइटम खरीद लो, नहीं, आप छोटा सा भी कुछ भी लेकर के और मंदिर में दान कर सकते हैं, ठीक है ना। करिएगा ज़रूर, भूलना किसी को भी नहीं है, बहुत छोटा सा उपाय था। तो यहाँ पे तीन हो गए हैं। एक आखिरी उपाय की हम लोग बात कर लेते हैं जो कि चौथा उपाय है, और यह उपाय भी जो बताऊंगा ये हर घर की कंडीशन बनी हुई है, क्योंकि आज के टाइम पे हर घर में लोग क्या पढ़ रहे हैं, बीमार। आप खुद बताओ, आपके घर का कोई ऐसा सदस्य है जो मेडिसिन नहीं खाता है? अगर चार लोग रहते हैं आपके घर में तो एक आदमी ज़रूर दवा खाता होगा, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूं। तो उसी दवा को दूर करने के लिए अक्षय तृतीया पे इस उपाय को करेंगे, ठीक है ना। देखो अब आपके घर में इस तरीके से शंख भी होगा, पक्का है होगा, शंख होगा। तो आपको क्या करना है, आपके घर में जो भी शंख हो, दक्षिणावर्ती हो या फिर नॉर्मल जो शंख आता है वो हो, उसको पहले अच्छे से धुल लेना, खूब अच्छे से धुल लो, ठीक है ना। धुलने के बाद में आपको इस, एक मिनट, आपको इस ना नारियल मेरे मुंह से निकल रहा है, आपको इस शंख के अंदर थोड़ा सा पानी डालना, हल्का सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद में इसी शंख के अंदर एक सिक्का डाल देना। अब वो सिक्का एक रुपए का हो, दो रुपए का, पाँच रुपए का, दस रुपए का, वो सिक्का डाल देंगे। सिक्का डालने के बाद में तुलसी माता का एक पत्ता डालेंगे। क्या डालोगे? तुलसी माता का एक पत्ता। इस जो शंख है ना, उसको आपको 30 मिनट तक ऐसे का ऐसा ही छोड़ देना, आधे घंटे तक। आधे घंटे के बाद में आपको एक ग्लास लेना होगा।
उस ग्लास के अंदर ये पानी को डाल देना। तुलसी माता के पत्ते को उठाएंगे, तुलसी माता के पेड़ के नीचे डाल देंगे और जो एक सिक्का होगा उसे संभाल करके रखेंगे और जो इंसान बीमार है उसके हाथों से टच करा करके उस सिक्के को किसी भी मंदिर में दान कर देना। और जो ग्लास में आपने पानी लिया था, जो भी इंसान बीमार है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय के नाम से अगर आपने पिला दिया तो उस इंसान की जो बीमारियां होंगी वो धीरे धीरे करके ठीक ज़रूर हो जाएंगी। ठीक है ना, करना ज़रूर सभी को, भूलना किसी को भी नहीं इस बहुत ही छोटे से उपाय की। मैंने कोशिश की है आप सभी को अक्षय तृतीया के बहुत ही प्यारे से उपाय बताए हैं। अगर आप लोग में से किसी को भी कुछ पूछना हो या फिर मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet 108, वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। बाकी मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक सभी को करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।